नमस्कार दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Motorola G8 Power Light में आप Talkback को कैसे Off कर सकते हैं आपके पास Motorola का कोई सा भी model हो कोई फरक नी पड़ता है सबका UI एक जैसा होता है तो Talkback Off करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि Talkback एक्चुल में होता क्या है Talkback एक ऐसा feature है जो कि हर phone में दिया गया होता है तो ये feature उन लोगों के लिए होता है जो आँखों से थोड़ा देख नहीं पाते हैं तो वो टच करके सुन सकते हैं कि उन्होंने क्या टच किया है तो उस टाइप से वो अपने phone को चलाते हैं लेकिन कई लोग सूचते हैं कि ये system की तरफ से defect होता है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है ये feature होता है जो की हर phone में होता है जैसे कि आप यहां पे देख सकते हैं मैं एक finger से इसको चलाने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन यह चल नहीं रहा है ना ही कुछ टच हो रहा है तो जब आपके phone में step के problem आती है तो आपको क्या करना है तो दो finger का use करना है आपको swipe करने के लिए इधर से उधर page पे जाने के लिए तो आप मैं आपको बता देती हूँ कि talkback को off कैसे करना है talkback को off करने के लिए आपको क्या करना है setting पे click करेंगे और दो बार tap करेंगे इसकी बाद दो finger से आपको इसको scroll करना है और accessibility को select करेंगे और इसकी बार double tap करके open कर लेंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं talkback आपका on हो रखा है तो इस पे आप select करेंगे और दो बार tap करेंगे तो आपका talkback वाला option देखने को मिल जाएगा अब आपको क्या गरना है talkback वाली service को click करेंगे और दो बार tap करेंगे और यहाँ पे आपको talkback off करने का option देखने को मिल जाएगा इसको आप ok पे click करेंगे और दो बार tap करेंगे तो आपका talkback successfully off हो चुका है अब आप अपनी एक finger से अपने phone को चला सकते हैं easy तरीके से और आपका phone वैसे ही हो गया है जैसा पहले चल रहा था तो इस type से आप talkback को off कर सकते हैं या on कर सकते हैं और इस type की video देखने के लिए आप मेरी channel को subscribe कर लिजिए साथ में bell icon को दबाना ना भूलेगा ताकि मेरी आने वाले updates आपको मिलते रहें तो चलिए guys मैं मिलती हूँ आपको एक next video में तब तक के लिए नमशकार